स्टूडेंट, आज हम करने वाले हैं लेसन नंबर 19। हमारी एकांकी शुरू की हुई थी। हमारी एकांकी का नाम है देश के दुश्मन। तो बेटा इसका सार हमने कर लिया था। अब हमने क्वेश्चन आंसर करने हैं, जिसका आंसर हमने तीन या चार पंक्तियों में देना है। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, सुमित्रा क्यों कहती है कि अब उसका हृदय इतना दुर्लभ दुर्बल हो गया है कि जरा सी आशंका से कांप उठता है? तो हमारा आंसर है, सुमित्रा ऐसा इसलिए कहती है क्योंकि उसने अपने पति के बलिदान पर अपना हृदय पत्थर जैसा बना लिया था। अब जब उसने अपने बेटे के बारे में बुरी खबर सुनी तो उसका हृदय कांप उठा, क्योंकि जयदेव उसका इकलौता बेटा था जिसको खोने का डर उसके मन में लगा रहता था और इसी वजह से उसकी हिम्मत टूट गई थी और उसका शरीर कमज़ोर हो चुका था। अब उसमें दुख सहने की ताकत नहीं रही थी। ठीक है बेटा, नेक्स्ट है, नीलम जयदेव से मान भरी मुद्रा में क्या कहती है? तो हमारा आंसर है, नीलम जयदेव से मान भरी मुद्रा में कहती है कि उसने इतने दिन कहाँ लगाए हैं, उसकी आंखें उसका रास्ता देखते देखते पत्थर सी हो गई थी और उस आपको किसी की परवाह नहीं है कि किसी के दिल पर क्या बीत रही है। इस बात की भी कोई खबर नहीं है कि आपका कोई इंतज़ार कर रहा है। ठीक है, जयदेव को गुप्तचरों से क्या समाचार मिला? हमारा आंसर है, जयदेव को गुप्तचरों से ये समाचार मिला कि रात की अंधेरी में पुलिस पिकेट से एक डेढ़ मील दक्षिण की तरफ से कुछ लोग बॉर्डर क्रॉस पार करने वाले हैं। ऐसा शक है कि वह सोना स्मगल करके ला रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, जयदेव ने अपनी छुट्टी कैंसिल क्यों करा दी थी? तो हमारा आंसर है, जयदेव ने अपनी छुट्टी कैंसिल इसलिए करा दी थी क्योंकि जब वो जाने के लिए तैयार था तो उसे दो तीन घंटे पहले ही गुप्तचरों ने ये समाचार दिया कि रात की अंधेरी में पुलिस पिकेट से एक डेढ़ मील दक्षिण की तरफ से कुछ लोग सोना स्मगल कर बॉर्डर पार करने वाले हैं और वह ये मौका हाथ से वह किसी भी हाल में ये मौका जो है अपने हाथ से नहीं जाना देने चाहता था। मतलब कि मतलब कुछ लोग सोना स्मगल कर बॉर्डर पार करने वाले हैं और ये मौका वह किसी भी हाल में अपने हाथ से जाने नहीं देना चाहता था। ठीक है, नेक्स्ट है, नीलम क्यों कहती थी कि डीसी दोपहर के बाद जयदेव को मिलने आए? हमारा आंसर है, नीलम इसलिए चाहती थी कि डीसी दोपहर के बाद ही जयदेव को मिलने आए क्योंकि जयदेव बहुत ही थका हुआ था और उसको कमजोरी महसूस हो रही थी। ठीक है बेटा जी। नेक्स्ट है, कहते हैं कहते हैं कि एकांकी में डीसी के इस संवाद, किस संवाद से पता चलता है कि डीसी और जयदेव में गहरी मित्रता है या घनिष्ठता थी? और हमारा आंसर है, जब डीसी जयदेव को मिलने उसके घर आया तो जयदेव ने उसे सर कहकर बुलाया और कुर्सी पर बैठने के लिए कहा। इस पर डीसी ने जयदेव को कहा कि वो उसे सरवर ना कहे क्योंकि वह उसका वही बचपन का मित्र और क्लासमेट है जिससे हाथापाई किए बिना खाना हजम नहीं होता था। मतलब हाथापाई किए बिना मतलब कि लड़ाई झगड़ा करके, मतलब ये नहीं सीरियसली वाला लड़ाई झगड़ा नहीं, वैसे हंसी मजाक वाला लड़ाई झगड़ा करके खाना हजम नहीं होता था किए बिना। ठीक है, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीसी आकर सुमित्रा को क्या खुशखबरी देते हैं? हमारा आंसर है, डीसी सुमित्रा को आकर बताता है कि जयदेव की वीरता और साहस के लिए उसे सम्मानित किया जाएगा और गवर्नर साहब की तरफ से दस हज़ार की इनाम राशि भी जयदेव को दी जाएगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कहते हैं जयदेव इनाम से में मिलने वाली राशि के विषय में क्या घोषणा करवाना चाहता है? हमारा आंसर है, जयदेव इनाम से मिलने वाली राशि के विषय में ये घोषणा कराना चाहता है कि वह इस राशि को नहीं लेगा और इस राशि को शहीद अफसरों की विधवाओं को आधा आधा बांट देगा। ठीक है बेटा जी, इस तरह ये हमारे छोटे क्वेश्चन आंसर जो कि तीन चार पंक्तियों में है इसका आंसर वो कंप्लीट हो गया। तो नेक्स्ट वीडियो में हम अगले क्वेश्चन आंसर करेंगे, लॉन्ग क्वेश्चन आंसर करेंगे और इसके बाद हम लेसन जब कंप्लीट हो जाएगा तो फिर हम ग्रामर वर्क करेंगे। ठीक है बेटा, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Take care.